फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आइए आपका वेलकम अपने YouTube channel Bihari math for you में। जैसा कि मैं आपके सामने फिर से पूरी एनर्जी, विश्वास और ईमानदारी से अपने नेक्स्ट क्लास की ओर उपस्थित हुआ हूँ। उम्मीद है कि आप अच्छे से इस क्लास का पूरे अच्छे वे में आप समझेंगे और इस पर अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि आज की क्लास में <clears throat> हम लोग जानेंगे त्रिज्या खंड पर आधारित, वृत्त खंड पर आधारित जो प्रॉब्लम था वही प्रॉब्लम को हम लोग सीखने वाले हैं। जिस तरह से कल के क्लास में पूरे त्रिज्या खंड का फार्मूला के बारे में एक अच्छा जानकारी आपको दिया था कि सारा फार्मूला बेस पर कमांड आपने बनाया था, मैंने जैसा सिखाया था उसी वे में आपने भी सीखा होगा, ठीक है। आज हम बात करेंगे कि त्रिज्या खंड पर आधारित क्वेश्चन कैसा कैसा आता है, जो ठिट्ठा होता है उसको कैसे कन्वर्ट करते हैं, पाई आर स्क्वायर कैसे आता है, वो सारी चीज़ों पर आधारित प्रॉब्लम को देखेंगे, उस पर सॉल्व करेंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आप अच्छे से मेरी बातों को समझेंगे, मेरी अंदर के जो भी जो पॉइंट वाली बात है उसको अपने दिल के अंदर उतारेंगे, दिमाग में उतार लेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। आप भी पूरी तैयार हो जाइए, फिट हो जाइए, पूरी एनर्जी फुल हो जाइए। और यदि किसी तरह का माइंड में कोई टेंशन है, प्रेशर है, तनाव है, तो ये सारे चीज़ को दूर कर लिए, क्योंकि आपके सामने जो क्वेश्चन आ रहा है वो आपके एग्जाम के लिए, आपके मैथ के फ्यूचर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लान है। इसी चलते मैं आपको अच्छे वे में एक समझाऊंगा, एक अच्छा कंटेंट दूंगा, ठीक है। तो चलिए अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले यदि मेरे चैनल को आपने लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो वो सारे काम को कर दें, ताकि मैं पूरे अच्छे वे में से एनर्जी फुल हो सकूं, मोटिवेट हो सकूं, एक अच्छा कंटेंट अपने प्यारे भाई बहन को दे सकूं। चलिए आप यहाँ पर ध्यान दें, मैंने ये क्वेश्चन को ऑलरेडी पहले ही लिख देने का कारण ये है कि टाइम बचा। क्वेश्चन लैंग्वेज पर आधारित जो होता है उसमें लिखने से थोड़ा सा टाइम ज़्यादा हो जाता है, जिस बिना पर वहाँ पर जो है वीडियो बड़ा हो जाता है। इसलिए हमने सोचा कि इस क्वेश्चन को पहला हेडिंग जो क्वेश्चन का है उसको मैंने बाई बोर्ड ही उतार देता हूँ, ताकि आपको किसी तरह कोई टेंशन नहीं हो। चलो मेरे भाई, अब हम <clears throat> ये क्वेश्चन को देखने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, आप भी मेरे साथ देखिएगा। कहता है कि त्रिज्याखंड इक्कीस सेंटीमीटर वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनाता है। त्रिज्या द्वारा जो खंड है वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनाता है। चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि चाप की लंबाई ज्ञात करें, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तीसरा कहता है संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें। यानी तीन क्वेश्चन इसमें आधारित है। और मैंने बताया था कि इसी तरह से तीन फॉर्मूला को आपने जाना था कि त्रिज्याखंड के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला क्या होता है एरिया निकालने के लिए, तो आपने बोला था पाई स्क्वायर ठिट्ठा बटा तीन सौ साठ डिग्री। यदि आपकी चाप की लंबाई पूछे तो इसके लिए सूत्र मैंने कल की क्लास में बताया था पाई ठिट्ठा बटा एक सौ अस्सी डिग्री होता है। यदि आपका वृत्तखंड का क्षेत्रफल पूछे तो वहां पर त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। ये सारा कंसेप्ट जो है मैंने वृत्त का क्षेत्रफल के कंसेप्ट में सारा कंसेप्ट मैंने बता दिया था। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम, कोई टेंशन यहाँ तक आपको क्वेश्चन को समझने में नहीं होना चाहिए। जो आगे भी हम लोग देखने जा रहे हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस, इसका फिगर किस पर आधारित होगा, कैसा होगा, वो चीज़ को मैं बता रहा हूँ मेरे भाई। आइए हम लोग फिगर को समझते हैं, इस पर आधारित प्रॉब्लम को कैसे जानेंगे।
देखें ये कि सबसे पहली बात त्रिज्याखंड इक्कीस सेंटीमीटर वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनाता है। तो इस तरह से हम इसका फिगर को बना लेंगे। सबसे पहले हम फिगर पर कमांड करेंगे तभी हमें क्वेश्चन पर कमांड होगा, क्वेश्चन को समझ में आएगा। ये फिगर हो गया, ये बीचों बीच में क्या होता है, सेंटर होता है, केंद्र होता है। हम इसका नाम ओ दे दिया, कितना दे दिया, ओ दे दिया। त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर, इसका त्रिज्या भी क्या इक्कीस, ये त्रिज्या, ये भी क्या हो गया त्रिज्या। त्रिज्या का सेंस का मतलब केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम लोग त्रिज्या कहते हैं, या आपका दूरी केंद्र से परिधि, ये भी आपका दूरी केंद्र से परिधि। इसका नाम हमने ए दे दिया और इसका नाम हमने क्या दे दिया, बी दे दिया। और ओ ए बराबर ओ बी जो है स्मॉल are है, जो त्रिज्या है, दोनों की लंबाई आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है, इतनी बात समझ गए। और ये जो है मेरे भाई, ये पी है, ये चाप की लंबाई है, यहाँ से इससे चाप है, तो बात समझ में आया, ये हो गया। अब इसमें कह रहा है कि चाप की लंबाई, तो ये वाला पॉइंट ज्ञात करना। आगे देख रहे चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, ये पूरे क्षेत्रफल को ज्ञात करना। आगे देख रहे संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्त खंड का क्षेत्रफल। अब यहाँ पर जीवा द्वारा वृत्त खंड का क्षेत्रफल का मतलब आपको फिगर इस वे में ड्रा करना। ये जीवा हो गया, जीवा का सेंस ये होता है कि जिसका दोनों छोर वृत्त की परिधि पर हो उसको हम लोग क्या कहते हैं, जीवा कहते हैं। तो इसका दोनों छोर वृत्त की परिधि पर हो तब जीवा बनेगा। और यही जीवा से ये जो लघु ख-, वृत्त खंड है इसी का आपको एरिया निकालना है, साथ ही साथ ये पूरा ओ ए पी बी का एरिया निकालना है। ये सारी चीज़ को आपको बाय क्वेश्चन आपको समझना है, देखना है, ठीक है। तो आइए इस वे में फिगर हम पहले बना लेंगे, स्ट्रक्चर इस वे में ड्रा करेंगे, ताकि फिर जब अच्छे से फिगर बना लेंगे तो क्वेश्चन को आसानी से बनाना हमारे लिए और आपके लिए समझना काफ़ी आसान होगा, ठीक है। अब हम लोग देखो कैसे बनाते हैं। भाई मेरे इतना चीज़ आपने लिख लिया, इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या है तो हमने भी इक्कीस, हमने भी क्या दे दिया इक्कीस। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। <clears throat> जब दिक्कत ना हुआ तो यह चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण, ये जो चाप है ये केंद्र पर कितना डिग्री, तो 60 डिग्री हमने क्या दे दिया, 60 डिग्री का कोण दे दिया। यहाँ तक समझने में कोई परेशानी प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए। यानी फिगर के लैंग्वेज के माध्यम से मैंने इस वे में फिगर ड्रा किया, इससे अलग कुछ भी फिगर इसका नहीं हो सकता है। यदि इस लैंग्वेज पर आधारित ये फिगर आप ड्रा कर लेते तो इसका मतलब सारे क्वेश्चन जो दे रखा आपके सामने, जो चीज़ मांग रहा है, जो चीज़ चाह रहा है, वो चीज़ का वैल्यू आसानी वे में आप दे देंगे, ठीक है। उम्मीद है कि यहाँ तक समझ गए होंगे। जब देखो अब आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन कहता है मेरे भाई चाप की लंबाई। तो चाप की लंबाई के लिए हम लोगों ने सूत्र जानते हैं, हम लोग क्या जानते हैं सूत्र, जिसको हम लोग स्मॉल एल्स के नाम से जानते हैं, के लिए फॉर्मूला होता है कि पाई आर थीटा बटा 180 डिग्री। पाई आर थीटा बटा क्या डिग्री, 180 डिग्री। अब पाई का वैल्यू हम लोग क्या लिया, बाईस बटा सात लिया, समानता लेते हैं, ठीक है। और आर जो दे रखा है आपका, आर का वैल्यू कितना है, इक्कीस सेंटीमीटर। हम भी यहाँ जहाँ आर देखेंगे वहाँ क्या लिखेंगे, इक्कीस सेंटीमीटर। ये त्रिज्या हो गया, ये हो गया इक्कीस हो गया, इतना बात समझ गए। अब थीटा का वैल्यू कितना है, तो थीटा यहाँ पर कितना है, केंद्र पर चाप केंद्र पर कितना डिग्री का कोण बनाता है, तो आपका आंसर होगा कि सर जी 60 डिग्री यानी 60 डिग्री। तो हमने भी यहाँ पर क्या दे दिया, 60 डिग्री दे दिया। इतना बात तो कर लेंगे। जब इतना बात कर लेंगे, नीचे में 180 जो डिवाइड है वही रहेगा। अब ये मत कह दीजिएगा कि 180 कहाँ आ गया, भाई मेरे ये हर में था, मल्टीपल में था, का बीच में साइन है, तो यहाँ भी लिख सकते हैं 180 और यहाँ भी लिख सकते हैं, तो कोई सेंस कोई टेंशन नहीं है। मैंने यहाँ पर 180 को उठा के यहाँ कर दिया, इतनी बात समझ में आया। अब यदि कटता है तो काट दें, छः तिया देख रहे हैं अट्ठारह हो गया, समझो, यानी 180 60 बार में 60 तिया 180 होता है और सात तिया एक सौ इक्कीस होता है, तीन से तीन क्या हो गया, कट गया। इस तरह से हम कह सकते हैं कि चाप की लंबाई जो आया, पहला आंसर इस क्वेश्चन का आया 22 सेंटीमीटर। पहला आंसर इस क्वेश्चन का कितना आया, 22 सेंटीमीटर। तो पता ही चला कि पहला क्वेश्चन को हमने बाय फिगर सॉल्व किया कि इसमें जो चाप की लंबाई आएगा मेरे भाई, ये ए पी बी जो आएगा, जो चाप की लंबाई है इसका आएगा 22 सेंटीमीटर। इतना बात तो समझ गए। अब हम लोग दूसरी बात को समझते हैं, दूसरा क्वेश्चन जानते हैं कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। तो ये जो चाप है, ये चाप द्वारा बनाए गए ये त्रिज्याखंड है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। एग्जाम्पल के तौर पर इस वे में जो है मेरे भाई, इस वे में है आपका ओ है ई, एक का नाम ए है और इसका नाम बी है और ये पी है। तो ये पूरा का फिगर, इस पूरे का क्षेत्रफल पर ज्ञात करना है, इस पूरा का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल लिखेंगे, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर थीटा बटा एक सौ अस्सी डिग्री, पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री होता है, सॉरी पाई आर स्क्वायर थीटा बटा कितना डिग्री, तीन सौ साठ। तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री हो गया। इतना तो कर देंगे, बाय फॉर्मूला हम देखेंगे तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री। इतना तक समझने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। जब दिक्कत ना होना चाहिए तो हम आगे देखेंगे कि पाई का वैल्यू बाईस बटा सात होगा मेरे भाई, और आर स्क्वायर तो आर का वैल्यू इक्कीस होगा, दो बार इक्कीस होगा क्योंकि आर का वर्ग है तो इक्कीस भी क्या होगा, दो बार होगा। इतना बात समझ गए। थीटा का वैल्यू कितना डिग्री है तो साठ डिग्री, हम भी साठ देंगे, और नीचे में क्या हो जाएगा तीन सौ साठ, क्योंकि त्रिज्याखंड का बात है तो डिवाइड तीन सौ साठ से, इतनी बात समझ गए, ठीक है। अब देखो यहाँ अगर कटता है तो काट दें, ना कटे तो छोड़ दें। छः छः के क्या हो जाएगा छत्तीस, सात तिया का हो इक्कीस, तीन दूनी क्या होगा छः दो ग्यारह, इतना हो गया। यानी हम कह सकते हैं इक्कीस गुने ग्यारह, इस तरह से इक्कीस में ग्यारह से एक एक इक्कीस, इक्कीस ये दो दो सौ इकतीस होगा। कितना होगा दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी त्रिज्याखंड का आपके सामने जो क्षेत्रफल आया है इक्कीस गुने ग्यारह सेंटीमीटर स्क्वायर, और इक्कीस को जब ग्यारह से मल्टीप्लाई करते हैं तो इस वे में इसका आंसर पाते हैं लास्ट दो सौ इकतीस। इक्कीस को ग्यारह से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया दो सौ इकतीस। बात समझ में आया? यहाँ तक कर लेंगे। आप अगर कंफ्यूज हैं तो यहाँ पर कर भी सकते हैं। इक्कीस है, ये हो गया, एक हो गया, दो हो गया, ये एक हो गया, दो हो गया, ठीक है, एक हो गया, दो एक तीन हो गया, दो सौ इकतीस। इतना बात समझ गया।
अब आगे हमरा, हमारा कहने का सेंस क्या है कि अब ये कहता है अगला क्वेश्चन जो है संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ये पॉइंट का क्षेत्रफल, ये वाला वृत्तखंड आपको समझ में आता होगा कि ये वृत्तखंड इसको कहते हैं। तो वृत्तखंड के सेंस में पूरा त्रिज्या खंड में से, पूरा त्रिज्या खंड में से मेरे त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाना पड़ेगा, तभी क्या निकलेगा वृत्तखंड का क्षेत्रफल। पूरा त्रिज, पूरा त्रिज्या खंड में से यानी ओ ए पी का जो क्षेत्रफल है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल जो एक दो सौ इकतीस आया है, उसमें से यदि हम ट्रायंगल के क्षेत्रफल को घटा लेते हैं तो फिर आसानी वे में मेरा क्या आ जाएगा मेरे भाई, ट्रायंगल के क्षेत्रफल को घटा लेते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो मेरा निकल जाएगा वृत्तखंड का क्षेत्रफल। क्या निकल जाएगा वृत्तखंड। तो हम लिख देंगे, तीसरा क्वेश्चन जब बनाने जा रहे हैं तो हम कह देंगे कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, किसका क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला क्या होता है कि त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल में से माइनस जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दिया जाता है, माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल को क्या करते हैं हम लोग, क्षेत्रफल को घटा देते हैं। देखिए आप यहाँ पर देखिए, समझिएगा कि माइनस जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल, माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मेरे भाई कि जब हम वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ये छोटा वाला पार्ट का क्षेत्रफल निकालने के लिए ये पूरा क्षेत्रफल में से हम ट्रायंगल के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो आसानी वे में हमारा जो है वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकल जाएगा। लेकिन सेंस ये कहता है कि ट्रायंगल का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमारे पास दो फार्मूला होता है त्रिभुज के हिसाब से। यदि त्रिभुज जो है समकोण यदि हो जाता है तो उस सेंस में हम वन बाई टू आधार गुण ऊंचाई करते हैं, यानी वन बाई टू आधार गुण ऊंचाई। दूसरा सेंस कहता है यदि वह त्रिभुज समबाहु त्रिभुज हो जाता है तो उसके रिस्पेक्ट में फार्मूला रूट थ्री बटा फोर इंटू भुजा का स्क्वायर होता है। यही दो फार्मूला की स्थिति से हम ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। यही दो फार्मूला का मान रखते हुए त्रिज्या खंड वाले प्रोजेक्ट को, त्रिज्या खंड वाले पार्ट को, टाइप को हम आसानी वे में समझ सकते हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं मेरे भाई, आपको इसको समझाने के लिए हम एक चीज़ पॉइंट बता रहे हैं कि यहाँ पर मान लिया जाए कि ये त्रिज्या है ओ ए, यानी हम कह सकते हैं कि ओ ए बराबर ओ बी, और ये दोनों का वैल्यू are है, यानी दो भुजा बराबर हो। याद रहे किसी त्रिभुज का दो भुजा बराबर हो तो जाहिर सी बात है थ्योरम ये कहता है, आप पढ़ेंगे पढ़े होंगे पिछले वाले क्लास में कि ये रूल ये कहता है किसी भी त्रिभुज का दो साइड बराबर हो तो उसका क्या होता है मेरे भाई, दो कोण भी बराबर होता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मान लिया ये त्रिभुज है, ठीक है, ये इसका ओ है, इसका ए है और इसका बी है, और इसका दो भुजा बराबर है तो इसके सामने का ये कोण, इसके सामने का ये कोण दोनों क्या होगा, बराबर होगा। यानी ये अगर कोण एक्स है तो ये भी कोण एक्स होगा, ये अगर पाँच है तो ये भी कोण क्या होगा, पाँच होगा। इतने बात समझ में आया कि नहीं आया? मैं एक बार फिर से कह देना चाहता हूं कि यदि किसी भी त्रिभुज का दो साइड बराबर हो तो उसका दो एंगल भी बराबर होता है। रूल ये कहता है, थ्योरम कहता है किसी जैसे ये दोनों साइड ओ ए था, ये त्रिज्या ये भी है, ये भी त्रिज्या बराबर, तो इसके सामने का ये कोण है, इसके सामने का ये कोण, दोनों क्या होगा, बराबर होगा। लेकिन आपके सामने अभी जो चेहरा दिख रहा है त्रिभुज का और उसमें एक एंगल जो अपना जगह बनाए हुए है मेरे भाई, वो साठ डिग्री का, कितना डिग्री का, साठ डिग्री। चाप जो है, वृत्त का चाप केंद्र पर कितना एंगल बनाता है, साठ डिग्री का। तो ऑलरेडी एक कोण का वैल्यू जो है साठ डिग्री है, तो बाकी कोण कितना होगा, बाकी कोण कितना होगा। तो सपोज जब हम थ्योरम ये पढ़ रहे हैं मेरे दोस्त, कि जब ये थ्योरम हम देख रहे हैं कि रूल ये कहता है कि दो साइड बराबर हो तो उसका दो एंगल भी बराबर होता है, तो यानी एक एंगल का वैल्यू साठ डिग्री है, तो दूसरा एंगल मान लिया जाए कि एक्स है और तीसरा एंगल भी क्या है, एक्स है, क्योंकि जब दो साइड बराबर हो तो उसका दोनों कोण भी क्या होगा, बराबर होगा। इतना बात समझ में आ गया। और हम लोग जानते हैं कि किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो हम लोग इतना बड़ा 180, इस वे में 60 प्लस टू एक्स हो गया बराबर क्या हो गया 180, टू एक्स बराबर हो गया 180 माइनस साठ हो गया, है ना। तो ये जीरो हो गया, आठ में छः हो गया, दो हो गया, और ये आपके सामने 120 हो गया। तो x बराबर क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा, x बराबर क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। तो पता ही चला कि ये भी कोण, कोण बी भी साठ डिग्री आएगा और कोण ए भी कितना डिग्री आएगा, साठ डिग्री आएगा। तो हम ये देखते हैं एक बार जब ऐसे सॉल्यूशन को माइंड में रखते हुए प्रोसेस को आगे बढ़ाया तो पता ही चला मेरे भाई कि यहाँ पर दोनों x का जो मान है वो साठ डिग्री आया। इससे पता ही चला कि कोण बी भी साठ डिग्री होगा और कोण ए भी साठ डिग्री होगा, कोण ए भी साठ डिग्री। और ऑलरेडी ओ का जो कोण था, एंगल ओ का चर्चा ऑलरेडी क्वेश्चन में कर दिया था कि वो साठ डिग्री है। तो इस सेंस में पता ही चला कि किसी भी त्रिभुज का तीनों कोण बराबर हो तो उसका तीनों भुजा बराबर होता है। और यह जो त्रिभुज जब ऐसा दिख जाए फिगर, ऐसा थ्योरम आ जाए, तो उस रिस्पेक्ट में हम त्रिभुज को पहचानने वाली जब बात कर दें तो वह जो त्रिभुज होगा मेरे भाई वो समबाहु त्रिभुज होगा। क्योंकि समबाहु त्रिभुज का रूल ये कहता है, किसका, समबाहु त्रिभुज का, कि वैसा त्रिभुज जिसका तीनों कोण बराबर हो, ठीक है, तीनों कोण क्या हो, बराबर हो, साथ ही साथ जो होता है मेरे दोस्त तीनों कोण बराबर हो और तीनों भुजा भी क्या होगा, बराबर होगा, तो वैसा त्रिभुज जो होता है वो समबाहु त्रिभुज के लिए रूल को फॉलो करता है। बात इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हमने कहा कि समबाहु त्रिभुज के सेंस में तीनों कोण बराबर तीनों भुजा बराबर, तो हमने देखा कि एक कोण साठ डिग्री था, दो भुजा बराबर था, तो दोनों कोण भी कितना होगा, बराबर होगा। तो उस सेंस में हमने एक कोण का वैल्यू साठ डिग्री निकाला तो ऑटोमेटिकली दूसरा कोण भी कितना डिग्री होगा, साठ डिग्री। यदि बच्चे वाले मेथड को लगा के भी आप प्रोसेस को यूज कर सकते हैं, लेकिन आपका माइंड अगर अच्छा है मैथ के क्षेत्र में तो वहाँ पर हम लोग डायरेक्ट समझ सकते हैं कि यह जो फिगर ड्रा होगा वो समबाहु त्रिभुज का लुक होगा। किसका होगा? समबाहु त्रिभुज का। तो अब हम क्या करें, अब हम ऐसा क्या करें कि इसका बहुत ही आसान होगा। जब ये पार्ट को आपने समझ लिया तो समझो कि पूरा तरह से आपके मैथ के रिजल्ट पर आ गए, आंसर पर आ गए। तो उसके रिस्पेक्ट में क्या करेंगे, यहाँ पर त्रिभुज का क्षेत्रफल जो हो जाएगा, यानी वह जो त्रिभुज बन जाएगा समबाहु त्रिभुज। क्या बन जाएगा? समबाहु त्रिभुज। इतना बात तो समझ में आएगा। जब आ गया तब हम लोग इसके रूल को फॉलो करते हैं, इसको बनाना शुरू करते हैं, इसे हटाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखें मेरे भाई कि त्रिभुज ओ, त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर त्रिज्याखंड का जो क्षेत्रफल हमने निकाला 231, ये पुट कर देंगे वही होगा। इस रिस्पेक्ट में भी वही आएगा, उधर भी वही, दोनों बराबर, त्रिज्याखंड में कोई चेंजिंग ना होगा। अब यहाँ पर जो हो जाएगा ये त्रिभुज जो बन जाएगा समबाहु त्रिभुज, ये कौन सा त्रिभुज? समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। किसका क्षेत्रफल? समबाहु त्रिभुज। क्योंकि अकॉर्डिंग टू इतनी सारी जब चर्चा किया, जब दो भुजा बराबर है तो इसका दो कोण भी बराबर, ये भी एक बराबर होगा, ये भी एक बराबर, उसके सहायता से ये एक्स का वैल्यू साठ डिग्री बी आएगा और ए का वैल्यू भी साठ डिग्री क्या आएगा, बी, ए का वैल्यू भी एक्स के जगह पर साठ डिग्री। जब तीनों कोण बराबर होगा तो वह त्रिभुज का जो नाम बन जाएगा समबाहु त्रिभुज। तब हम क्या करें कि 231 जो हो गया माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट थ्री बटा फोर इंटू भुजा का स्क्वायर, रूट थ्री बटा फोर इंटू किसका स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर हो गया, रूट थ्री बटा फोर इंटू भुजा का स्क्वायर। इतनी बात तो समझ में आ गया। तो रूट थ्री बटा फोर दो सौ इकतीस है और माइनस रूट थ्री बटा फोर है, अब भुजा के जगह पर इक्कीस का स्क्वायर, क्योंकि एक ऐसी साइड जब ये कोण बराबर तो ये भी पूरा ए बी जो हो जाएगा, इस तरह से जब इसको हम बाहर निकालेंगे ओ है, ये साठ डिग्री, ये भी साठ डिग्री, ये भी साठ डिग्री, और इसका नाम ओ है, इसका नाम बी है, तो ये इक्कीस, ये इक्कीस, तो ये भी क्या हो जाएगा, इक्कीस होगा। तो रूट थ्री बटा फोर इंटू भुजा का स्क्वायर, तो इस वे में एक स्टेप बढ़ा सकते हैं, रूट थ्री बटा फोर इंटू इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस हो गया, इक्कीस स्क्वायर चार सौ इकतालीस। एक स्टेप में और आंसर इसका हो सकता है दो सौ इकतीस और चार सौ इकतालीस रूट थ्री अब बटा क्या होगा, फोर होगा, ठीक है। जब इसको डिवाइड कर, इससे क्या करेंगे कि एक स्टेप बढ़ा के 441 और रूट थ्री का वैल्यू समानता हम लोग जानते हैं कि 1.73 दशमलव के दो स्थान तक ही मान जनरली लिया जाता है लगभग में 1.73। अब बटा डिवाइड बाई किससे, फोर से, तो 231 इससे जब आप मल्टीपल करोगे मेरे भाई तो समथिंग सात सौ बासठ आएगा, बटा क्या हो जाएगा फोर। जब इसको आप इससे डिवाइड करोगे तो 231 होगा और माइनस जो होगा चार इकाई चार हो गया, तीन आ गया, चार नौ छत्तीस हो गया और ये आपका दो आ गया, ठीक है। यानी पूरी तरह से डेसिमल में अगर बात करते हैं तो चालीस पॉइंट जो है समथिंग इसका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। आप करके देख लेंगे, आप कैलकुलेशन में खाली टाइम में अच्छे से कर लेंगे, लेकिन प्रोसेस जो है, रूल जो है, बनाने का जो नियम है, मेथड है, वही एक तरीका यही है।
इस तरीके से हम लोग ऐसे फिगर को देखेंगे कि वह जो त्रिभुज यदि समबाहु बन गया तो हमें रास्ता काफ़ी आसान है, और यदि समबाहु नहीं बन रहा है तो हम लोग क्या करते हैं कि वहाँ पर से क्या होता है, आगे पढ़ेंगे आप, इस तरह से हम लोग जो है एक लंब खींचते हैं और वहाँ पर दो भुजा बराबर होता है तो समद्विबाहु त्रिभुज होता है। और समद्विबाहु त्रिभुज में याद रहे कोई भी बीच से जब हटाया जाता है तो कोण को जब फाड़ा जाता है, बीच से जब खींचा जाता है लंब, तो वो दो बराबर भागों में बढ़ जाता है। उस सेंस में हम ट्रिगो को यूज करते हैं, साइन और कॉस को यूज करते हैं, उस तरीके से हम उसका आधार और ऊंचाई को पता कर लेते हैं, फिर वहां पर पुट करते हैं। खैर ये बात तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है, जो मैंने एक बेस दे दिया आपको, उसी तरीके से आप बनाएंगे तो अगला क्वेश्चन भी बन जाएगा, ठीक है, जो त्रिज्याखंड से रिलेटेड है, जो इस प्रोसेस से रिलेटेड है। तो हमने देखा कि काफ़ी आसानी वे में इस प्रोसेस को यूज़ किया तो एक अच्छे वे में इसका आंसर ला दिया, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं हुआ। उम्मीद है कि आप अच्छे वे में समझ गया होंगे, कहीं पर भी कोई टेंशन परेशानी आपको यहाँ तक नहीं हुआ होगा। टाइम ज़्यादा हो गया, इसलिए मेरा माइंड ऑफ व्यू यही था कि दो क्वेश्चन कम से कम बताया जाए, लेकिन जब क्वेश्चन को इस वे में मैं बताना चाहता हूँ कि आपको कभी भी दिक्कत प्रॉब्लम ना हो, आप एक क्वेश्चन को इतना प-, अच्छे से पढ़ लो कि फिर दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहे। दस क्वेश्चन बता दूं, एक क्वेश्चन में भी कमांड नहीं रहा तो वो दा-, दसों क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। इसलिए एक ही क्वेश्चन पढ़ो, लेकिन एक क्वेश्चन के मेथड से दस क्वेश्चन बनाने का अगर तरीका आप जान गए तो वो चीज़ आपकी महारत हासिल है, वो चीज़ एक सही कंसेप्ट कहता है, ठीक है। तो आप सही कंसेप्ट लिए, ज़्यादा के फेरा मत लिए, कम रहिए और ज़्यादा बनाने के और ज़्यादा सीखने के फेरा में रहिए। ऐसे प्रोसेस यूज़ करते हो तो आपके लिए भी अच्छा है, आने वाले एग्जाम के लिए भी अच्छा है, ठीक है। तो चलिए इस पूरे क्वेश्चन को आप उतार लें, अच्छे वे में इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको नोट कर लें। इसी तरह का क्वेश्चन का लेवल रहेगा, इसी वे में इसी रास्ता को चुनते हुए हमें आंसर पास जाना है, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए बाय। अगली क्लास मेरा अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना आप नहीं भूलें, ठीक है। तो चलिए मेरे भाई आज की क्लास के लिए बाय, फिर हम लोग कल मिलेंगे।